बारह हजार रुपए के बजट के अंदर आने वाली सबसे ज्यादा एडवांस और सबसे ज्यादा फीचर्स वाली Note Counting Machine आज मैं आपके लिए लेके आया हूं। ये है Zektra की Z I P L seven zero four four machine और ये है इसकी रिटेल पैकिंग जो कि काफी सुंदर कॉरुगेटेड पैकिंग है। इस बॉक्स के अंदर में मिलती है एक यूजर मैनुअल और एक कुछ असेसरीज। मशीन को डस्ट से प्रोटेक्ट करने के लिए मिलता है एक एक कवर। मशीन को पावर देने के लिए मिलती है एक एक पावर कॉर्ड। मशीन में अटैच करने के लिए मिलती है ये एक्सटर्नल एक्स्ट्रा डिस्प्ले और एक मिलती है ये Note Counting Machine. ये एक ऑटोमेटिक मशीन है जिसके अंदर जब नोट्स रखे जाते हैं तो ऑटोमेटिकली काउंटिंग स्टार्ट हो जाती है और जैसे ही नोट्स खत्म हो जाते हैं तो ये मशीन ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाती है। ये इसकी इनपुट ट्रे है जहां पे नोट्स रखे जाएंगे और आगे की तरफ ये आउटपुट ट्रे है जहां पे नोट्स आके कलेक्ट होंगे। तो इस तरीके से ये नोट डाले जाएंगे और आप देखिए नोट डलते ही काउंटिंग ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो गई है और एक काउंटिंग कंप्लीट होते ही ये मशीन ऑटोमेटिकली स्टॉप भी हो गई है। और नोट्स काउंट होने के बाद इस मशीन ने नोट की वैल्यू बता दी है और ये वैल्यू इस डिस्प्ले के ऊपर भी आ रही है और साथ साथ जो साइड में डिस्प्ले है उसके ऊपर भी आ रही है। मशीन बता रही है कि इसके अंदर 200 के 100 नोट हैं जिनकी टोटल वैल्यू बीस हजार रुपए बनती है। इस डिस्प्ले के साइड में एक एक कीपैड दिया हुआ है जिसका यूज करके मशीन के डिफरेंट मोड्स को एक्टिवेट और डीएक्टिवेट किया जा सकता है। इस मशीन के अंदर एक हैंडल दिया हुआ है जिसका यूज करके इस मशीन को इजीली कैरी किया जा सकता है और जब इसकी जरूरत नहीं है तो इसको नीचे कर दिया जाएगा और पता भी नहीं लगेगा कि इस मशीन के अंदर कोई हैंडल भी है। इस मशीन की बैक साइड में एक पावर पोर्ट दिया हुआ है जिसके अंदर केबल लगा के इस मशीन को पावर दी जाएगी और उसी के ऊपर एक ऑन ऑफ का स्विच दिया हुआ है और साइड में एक पोर्ट दिया हुआ है जिसका यूज करके इस मशीन के अंदर एक्सटर्नल डिस्प्ले ऐड करी जाएगी। वो डिस्प्ले भी इस मशीन के साथ आती है और ये डिस्प्ले यूज करना एकदम ऑप्शनल है, अगर जरूरत है तो आप उसको यूज कर सकते हैं और इस पोर्ट का यूज करके इस मशीन के सॉफ्टवेयर को भी अपडेट किया जा सकता है। इस मशीन के अंदर मल्टीपल सेंसर्स दिए हुए हैं जो कि काउंटिंग के टाइम पर ही काउंटिंग करते करते फेक नोट्स को भी डिटेक्ट करती है। और इस चीज को चेक करने के लिए इस डेक के अंदर मैं एक एक ब्लैंक पेपर की कटिंग डालता हूं क्योंकि फेक नोट मेरे पास नहीं है, बट ये भी एक फेक नोट का ही काम करेगा। तो इस डेक के अंदर मैं डालता हूं और डालने के बाद अब चेक करते हैं कि मशीन जब फेक नोट आएगा तो उसको कैसे डिटेक्ट करती है। बट इससे पहले एक चीज का ध्यान रखना है कि मशीन के सभी सेंसर्स ऑन होने चाहिए, नहीं है तो ये इन बटन्स का यूज करके इन सेंसर्स को हम ऑन कर सकते हैं। तो अब ये डेक मैं इसके अंदर डालता हूं और ये फेक नोट आते ही मशीन ने एरर दिखा दिया और मशीन रोक दी। तो जो डुप्लीकेट नोट है इसको मैं निकाल लेता हूं और निकाल के मशीन को दोबारा स्टार्ट करता हूं।
तो मशीन ने ये जो इस फेक नोट को डिटेक्ट करके अलग करा था, इसको काउंटिंग में नहीं लिया है। तो जितने भी ये जेन्युइन नोट्स इसके ऊपर पड़े हैं, इसी को मशीन ने काउंटिंग में लिया था। इस मशीन के अंदर मिक्स नोट काउंटिंग का भी फीचर है, यानी डिफरेंट डिनोमिनेशन के नोट्स भी अगर इसके अंदर डाले जाएंगे तो वो सारे ये मशीन काउंट करके उनकी टोटल वैल्यू भी बताएगी। इस मिक्स फीचर को चेक करने के लिए मेरे पास ये कुछ 500 के नोट हैं, जिसके अंदर मैं ये कुछ 200 के नोट डाल देता हूं अलग-अलग पोजीशंस पे। और अब ये डिफरेंट पोजीशंस पे 200 के नोट डालने के बाद अब मैं इस मशीन के अंदर डालता हूं और हम चेक करते हैं कि मशीन क्या दिखाती है। इस डेक के बारे में मशीन बता रही है कि इसके अंदर 46 के 500 नोट हैं और 200 के 3 नोट हैं, तो टोटल 49 पीसेस हैं जिनकी वैल्यू 23,600 रुपीस बनती है। तो ये मशीन काफी एक्यूरेटली मिक्स नोट्स को काउंट करती है और उनकी वैल्यू बताती है। इस मशीन के अंदर सॉर्ट का भी फीचर है जो कि बहुत ज्यादा यूजफुल फीचर है। इस मशीन के अंदर जब कोई डेक डाला जाएगा तो उसका जो भी फर्स्ट नोट होगा, उसके अलावा अगर कोई और डिनोमिनेशन का नोट इस मशीन के अंदर आता है तो मशीन रुक जाएगी और आपको बता देगी कि उसके अलावा कोई और डिनोमिनेशन का नोट इसके अंदर डाला गया है। और इस सॉर्ट फीचर को यूज करने के लिए इस सॉर्ट वाले बटन का यूज करना है। ये प्रेस करते ही सॉर्ट मोड ऑन हो जाएगा। और अब इस 500 के डेक के अंदर कुछ 200 के नोट डले हुए हैं, इनको हम चेक करते हैं कि मशीन क्या करती है। तो सॉर्ट फीचर ऑन करने के बाद मैंने ये नोट्स इसके अंदर डाले, काउंटिंग स्टार्ट हो गई थी। स्टार्ट होने के बाद ये मशीन ने अलर्ट दिखा दिया और एक 200 का नोट इसके अंदर डला हुआ है। ये नोट मैं निकालूंगा और निकालने के बाद दोबारा से मशीन को स्टार्ट करूंगा। तो फिर से मशीन रुक गई क्योंकि ये 500 के अलावा कोई और डिनोमिनेशन का नोट था इसके अंदर, तो इसको भी मैं निकाल के दोबारा से मशीन को स्टार्ट करता हूं। और लास्ट में फिर एक नोट आ गया। तो जितने भी नोट्स थे ये मशीन ने इस डेक से सॉर्ट कर दिए। इस मशीन के अंदर मल्टीपल बैचेस भी बनाए जा सकते हैं। इस बैच फीचर को एक्टिवेट करने के लिए बैच वाले बटन को प्रेस करना पड़ेगा और इसके बाद ये बैच की वैल्यू मांगेगा। तो मैं यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज एंटर कर देता हूं। तो अब ये मशीन टू थाउजेंड रुपीज की वैल्यू जब भी आ जाएगी तो मशीन को रोक देगी। तो ये मैं इसके अंदर ये 200 की गड्डी डालता हूं और देखते हैं कि मशीन क्या करती है। तो ये 200 के 10 नोट आए और मशीन रुक गई और जैसे ही मैं इनको उठाऊंगा मशीन ऑटोमेटिकली दोबारा स्टार्ट हो जाएगी और अगले 2000 रुपए पे आके रुक जाएगी। तो इस तरीके से multiple two two thousand rupees के बैचेस ये मशीन से इजीली बनाए जा सकते हैं। और ये टू थाउजेंड रुपीज अभी मैंने एंटर करा है तो मशीन टू थाउजेंड पे आके रुक रही है, मगर ये टू थाउजेंड के अलावा यहाँ कोई भी वैल्यू मैं एंटर कर सकता हूं और उसी वैल्यू के हिसाब से ये बैचेस बनते जाएंगे। इसके अंदर ऐड का भी फीचर है। अगर ये फीचर एक्टिवेट है तो मशीन के अंदर जब भी नोट्स डाले जाएंगे तो उसका जो भी काउंटर होगा अगली बार नोट्स डालने के बाद वो काउंटर उसके आगे से ही स्टार्ट होगा, बजाय जीरो से रीसेट होने के। तो अगर बहुत सारे नोट्स हमने एक साथ गिनने हैं तो ये फीचर बहुत ज्यादा काम आता है। ये मशीन ऑटोमेटिक मोड के अलावा मैनुअल मोड में भी चलाई जा सकती है। अगर कोई नया यूजर है और उसको इस मशीन के ऊपर नोट काउंटिंग करनी है तो कुछ टाइम वो मैनुअल मोड को एक्टिवेट करके प्रैक्टिस कर सकता है और उसके बाद ऑटोमेटिक मोड में इस मशीन को चलाया जा सकता है। तो ये जो मैनुअल मोड है इसको मैं एक्टिवेट करता हूं और अब जब भी मैं इसके अंदर नोट्स डालूंगा तो ऑटोमेटिकली ये मशीन काउंटिंग स्टार्ट नहीं करेगी। ये स्टार्ट वाला बटन जब प्रेस करेंगे तभी ये काउंटिंग स्टार्ट होएगी। अभी हमने जितनी भी काउंटिंग करी है और जो भी टेस्टिंग करी है इस मशीन के ऊपर वो इंडियन रुपी में करी है और इस इंडियन रुपी के अलावा और भी कुछ करेंसीज के इसके अंदर ऑप्शन है जो कि इस बटन का यूज करके चेंज करा जा सकता है। जैसे कि इसके अंदर यूएसडी का ऑप्शन भी है, इसके अंदर यूरो का भी ऑप्शन है। तो यूरो और यूएसडी को भी इस मशीन के अंदर काउंट करा जा सकता है और उनकी वैल्यूज भी चेक करी जा सकती है। तो ओवरऑल एक काफी बढ़िया मशीन है, हैवी ड्यूटी मशीन है और केवल बारह हजार रुपए के अंदर बहुत ही सारे फीचर्स प्रोवाइड करती है। और अगर आप इस मशीन को परचेज करना चाहते हैं तो इसका जो बेस्ट बाय लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां पे क्लिक करके आप इसको बहुत ही सस्ते प्राइस पे परचेज कर पाएंगे। ऐसी ही और टेक्नोलॉजी और गैजेट से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए YouTube के ऊपर Glitters Infotech चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल दबाएं ताकि मेरी बनाई वीडियोस की सभी नोटिफिकेशंस मिले आपको सबसे पहले और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो में नई इंफॉर्मेशन या नई गैजेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।